कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल ने पी चिदंबरम को अदालत से मिले दो झटके पर अपनी कड़ी प्रतिक्रियाएं जाहिर की हैं। उन्होंने इसे लेकर ट्वीट करते हुए पूछा है कि हमारी मौलिक स्वतंत्रता की रक्षा कौन करेगा। उन्होंने Twitter पर लिखा, हमारी मौलिक स्वतंत्रता की रक्षा कौन करेगा? सरकार, CBI, ED, आयकर विभाग अधिकारी, अदालतें। जिस दिन अदालतें उसे सच मानने लगेंगी जो ED और CBI कह रहा है, तो उस दिन भगवती से वेंकटाचलिया युग में निर्मित स्वतंत्रता के स्तंभ ढह जाएंगे। वह दिन ज्यादा दूर नहीं है। कपिल सिब्बल आईएनएक्स मीडिया मामले और एयरसेल मैक्सिस केस में चिदंबरम के वकील हैं। बता दें, पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदंबरम को एक अदालत ने आईएनएक्स मीडिया मामले में गुरुवार को 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में तिहाड़ जेल भेज दिया है। चिदंबरम के वकील उन्हें जेल नहीं भेजने की दलील दे रहे थे, लेकिन अदालत ने उनकी मांग को खारिज कर दिया है। अदालत के फैसले के बाद चिदंबरम ने जेल में अलग सेल की मांग की थी। इसके अलावा उन्होंने बेड और अलग बाथरूम की भी मांग की थी, जिन्हें मान लिया गया है। इससे पहले गुरुवार सुबह उच्चतम न्यायालय ने आईएनएक्स मीडिया मनी लॉन्ड्रिंग मामले में अग्रिम जमानत नहीं देने के दिल्ली उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाले चिदंबरम की याचिका को खारिज कर दिया था। याचिका खारिज होने के बाद चिदंबरम ने CBI द्वारा दर्ज आईएनएक्स मीडिया भ्रष्टाचार मामले में निचली अदालत के गैर जमानती वारंट हिरासत संबंधी आदेशों के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में दायर अपनी याचिका वापस ले ली। उनके वकील ए एम सिंघवी ने न्यायालय को बताया कि हमने बिना शर्त याचिका वापस लेने का निर्णय किया है।